अब आपके सारे फिसिक्स के नेस्टिट माच्जाउब्स का सफाया बस अपने फोन से कुशन की फोल्टों खीचो अपको और तुरंच वीडियो सिलुशन पाउ डाउलोड कीजिए डाउटर डाप अभी या फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो चार्स हम बोला गया है कि a coaxial cable has a thin inner conductor along the axis of the hollow outer conductor ठीक है और दो conductor में equal current है बट opposite direction में है let b1 and b2 be the magnetic field एक है in between the conductors और एक है outside the conductors respectively तो हमें बताना है कि b1 और b2 का क्या values होंगे ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं हम लोग पहले यह जो डाग्राम है वो बना लेते हैं तो हमारे पास इस डाग्राम में क्या है कि एक long thin inner conductor है और यह placed है एक cylindrical hollow cylindrical outer conductor में और क्या बोला गहा है दोनों में equal current है मतलब इसमें अगर current आई है तो इसमें भी current आई है but in the opposite direction मतलब हमारा outer shell में current जो है वो इस direction में जा रहा है तो हमें बोला गहा है b1 and b2 are magnetic field inside between the conductor and outside the conductor इसमें भी हमें क्या करना है हमें एक amperean loop लगाना है ठीक है कहां पर b1 बोला गहें somewhere in between the conductor तो हम लोग एक ampere loop बनाते इधर ठीक है तो इससे हमें क्या मिल रहे है इससे हमें मिल रहे है b1 dot dl is equal to कितना है current enclosed mu not i ठीक है तो हमारा b1 का value मिला क्या mu not i upon 2 pi r अगर यह value हमारा छोटा r है और क्या बोला गहां है outside the conductor magnetic field is b2 तो हम लोग एक और ampere circuit amperes loop लगाते है outside में ठीक है और इसका radius मान लेते capital R तो इस case में जब हम लोग ampere circuit law लगाएंगे तो यह बनेगा b dot dl is equal to mu not और इसमें charge current enclosed कितना है i minus iq कि एक उपर जा रहा है एक नीचे जा रहा है तो इसका value हो गया 0 इसका मतलब किया b2 is 0 and b1 is this